आपना पिटनी को मैंने अपनी एक किटनी ती आपना किटनी हमको तान दे जीवण्तान कर दे यह तस्वीरें बिहार के सारन जिले से सामने आई हैं जहां भारी भीड और जिन्दाबाद के नारों के साथ लालो की बेटी रोहिनी आचारे को जनता का बेशुमार प्यार मिला जहां तक नजर दोड़ाएं वहीं तक आरजेटी समर्थकों समेथ बिहार की जनता लालो की बेटी की एक जलक पाने के लिए बेकरार थी उसे अपना अश्रवात देने को बेताब हो रही थी लालो यादों को किड्नी देने वाले उनकी बेटी रोहिनी आचारे अब सियासी डेब्यू करने जा रही है पहली बार चुनाफ रचार के लिए अपने पिता लालो की कर्म भूमी पर पहुंची रोहिनी आचारे पर जिस तरह फूलों की बारिश हो रही थी और जनता का अपार समर्थन मिला उसे देख कर लगता है कि रोहिनी यहां जरूर कुछ करिश्मा करके दिखाएंगी दरसल आज से ठीक एक महीने पहले यानि तीन मार्च को पटना में हुई जन विश्वास महारैली के मन्च से आरजिरी प्रमुत लालू प्रसादय आदव ने अपनी बेटी रोहिनी आचारे की राजनीती में एंट्री करा दी थी ऐसा पहली बार हुआ था जब सिंगापूर में रहने वाली रोहिनी आचारे ने बिहार आकर ओश सियासी मन्च अपने परिवार के साथ साजा किया उस दिन रोहिनी पहली बार गांधी मैदान के अधिहासिक मन्च पर पहुँची और पिता के कहने पर उन्होंने समर्थकों का अभिवादन भी किया उस वक्त मन्च पर लालू परिवार के साथ कॉंग्रस नेता राहुल गांधी और कॉंग्रस अध्यक्ष मलिकार जुन खटगे भी मौजूद थे तब रोहिनी के लिए उनके पता ने जो शब्द कहे उससे साफ हो चुका था कि लालू राब्री, तेजस्वी, देशप्रताप और मीसा भारती के बाद तब रोहिनी आचारी की भी राज्मीति में एंट्री होने जा रही है मेरा किड्नी मेरा किड्नी का टांस्प्लांट हुआ है हमारी बेती यहां रोहनी अचारी बैठी है अपना किड्नी हमको दान दे जी जीवन दान कर दिया और हम पूरा बीमार जरूर हैं लेकिल बीमार हम समय पर नहीं है इस तरह पटना के एतिहासे गांधी मैदान पर भूमी का बाद ही जा चुकी थी रोहनी को लोकसभाचनाव से पहले लालू के गड़ में मोचा समहालने के लिए उनकी बेटी के लिए पटकत्था भी लिखी जा चुकी थी इंतजार था तो बस रोहनी के सारन पहुँचने का और जब वो सारन पहुची तो जनता ने वैसा ही प्यार और सम्मान लुटाया जो कभी लालू यादव को दिया जाता था वो बोली ऐसा लग रहा है कि मैं माई के आ गई हूँ इतना प्यार मिल रहा है जैसे कि मैं माई के आई हूँ अपने तो सारन का ये प्यार ये आशिरवाद जैसे मेरे पिता जी को मिलता था वैसा ही मैं बहुत खुश नसीब हूँ बहुत भाके शाली हूँ कि जो मुझे भी सारन की जनता ने अपना है लोगसभा चुनाव नजदीक है लहाजा लालू की बेटी रोहिनी भी चुनाव प्रचार में जुट गई है मंगलवार को उन्होंने बिहार के सारन में रोजशो किया इस दौरान उन्होंने कहा कि जो प्यार मेरे माता पिता भाई को मिला है वही प्यार और आशरवाद आज मुझे मिल रहा है मैं ये कर्ज कभी चुका नहीं सकती लेकिन मैं मरते दम तक सारन की जनता की सेवा करूँगी इसके अलावा रोहिनी ने कहा पिता लालू प्रसाद को मैंने किड्नी दी है सारन की जनता के लिए तो मेरी जान निशावर है मंगलवार सुबह पटना से सारन रवाना होने से पहले रोहिनी ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा लेकर अपने भगवान का अशरवाद चले हम अब जनता के द्वार ट्वीट के साथ ही रोहिनी ने राबडी आवास के मंदर में पूजा और लालू राबडी के पैठ छूते हुए तस्वीर शेर की और कहा मैं जनता के बीच जा रही हूँ मुझे अपने माता पिता और ससुराल वालों का आशरवाद मिला है मैं वहाँ जाकर रोट शो करूँगी इदर लालू की बेटी रोहिनी चुना प्रचार कर रही थी तो वहीं दूसरी तरब बिहार के डेपिटी सीएम समराच चौजरी ने लालू परिवार पर एक बार फिर परिवारवाद को लेकर हमला बोला समराच चौजी ने कहा कि लालू का परिचही परिवारवाद है लालू जी ने अपनी दो बेटी और दो बेटों को तो राजनीती में उतार ही दिया है अब जो हमारी पांच बेहने बच गई हैं उन्हें कब राजनीती में उतार रहे हैं वहीं इस जुबानी हमले पर जब प्रचार के दौरान रोहिनी से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा जो बोलता है बोलने दो हमें लालू की बेटी होने पर गर्व है अपने पिता की तरह ही मुखर रोहिनी आचारिस से जब बीजेपी के 400 सीटे बार करने के दावे के बारे में पूछा गया तो उन्होंने तपाक से जवाब देते हुए कहा कि ये तो ऐसे दावे कर रही है जैसे अभी सेवियम मेशीन हैट कर दिये है अब आपको बिहार के धरती से राजनीती में डेब्यू करने जा रही रोहिनी आचारि के बारे में कुछ बताते है रोहिनी आचारि पेशे से एक डॉक्टर है साल 2022 में अपने पिता लालु यादव की तबियत खराब होने पर रोहिनी ने ही उन्हें किड्मी दे कर नया जीवन दान दिया था रोहिनी का जन्म स्थान पटना है और उन्होंने अपनी स्कूली सिक्षा भी पटना से ही पूरी की है जिसके बाद रोहिनी ने जमशेदपुर के महात्मा गांधी इंस्टिटूट ओफ मेडिकल साइन्स से डॉक्टरी की डिग्री हासल की साल 2002 में उनकी शादी समरेश सिंग से हो गई थी जो पेशे से सौफ़वेर इंजिनियर है और शादी के वक्त वो अमेरिका में जॉब किया करते थे शादी के बाद रोहिनी कई सालों तक सिंगापुर में रही और वो चुनाव लड़ने के लिए बिहार लौट चुकी है अब देखने वाली बात ये होगी कि सिंगापुर में डॉक्टरी छोड़ कर आने वाली लालू की दूसरी बेटी राजनीती में क्या चमतकार दिखा पाती है क्या वो बिहार में डूब रही आरजेडी की नईया को पार लगा पाएंगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा